नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। मध्यप्रदेश की जो वर्ग तीन की जो सुनवाई है जो कि आपकी हो चुकी है और अभी होनी भी है, तो उस पर बात करेंगे। और आपके जो मध्यप्रदेश के जो सिलेक्टेड टीचर हैं उनका आगे क्या होने वाला है, जो आपकी 24 तारीख को जो आपकी हियरिंग होनी है दोपहर को सवा दो बजे, तो क्या चांसेस हैं मध्यप्रदेश के जो सिलेक्टेड टीचर्स हैं उनके बचने की, उनकी नौकरी की बचने की क्या चांसेस है, उस पर बात करेंगे। और रिव्यू जो आपकी फाइल हो चुकी है, ठीक है, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और कितना दम है आपके रिव्यू में, उस पर बात करेंगे। और बहुत सारे आप लोगों के क्वेश्चन हैं अलग-अलग तरह के, उन सभी पे फटाफट से चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और इसमें ऐसा कुछ नहीं, जो भी तथ्य हैं, जो भी सच है, उस उन चीज़ों पे बात करेंगे। ऐसा कोई भी फालतू की चीज़ पे डिस्कशन नहीं किया जाएगा। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन रहता है बच्चे के दिमाग में कि मध्यप्रदेश के जो सिलेक्टेड टीचर्स हैं उनका क्या होगा, है ना, क्या होगा उनका। तो सीधी सी बात यही है, आप लोगों ने भाई सुनवाई देख ली होगी, जो एमपी की जो हियरिंग थी, ठीक है, एमपी की जो क्लैरिफिकेशन की जो हियरिंग थी आठ तारीख की, ठीक है, वो हो चुकी थी, ठीक है। उसका ऑर्डर जो है भाई, उसका जो ऑर्डर है वो आ चुका है, ठीक है ना। उसमें क्या-क्या चीजें हैं वो सारी बातें आप सबको पता ही हैं, ठीक है। उसके बाद एमपी हाई कोर्ट में जो आपकी सुनवाई हुई कल पंद्रह तारीख को, ठीक है, पंद्रह तारीख को जो कल सुनवाई हुई, ठीक है, उसमें भी आप लोगों ने देख लिया कि क्या चीजें हैं और वहां से सारी चीजें निकल के आई हैं, ठीक है। अब सीधी सी बात है, एक शब्द में अगर मैं कहूं कि एमपी के जो सिलेक्टेड टीचर हैं, यानी कि जो मध्यप्रदेश के जो सिलेक्टेड टीचर हैं, कितना परसेंटेज चांस है उनका बचने का, सबसे बड़ी बात तो यही है भाई। देखो सीधी सी बात यही है, कोई भी बिल्कुल इसमें झूठ बोलने वाली बात नहीं है। जो चांसेस हैं मध्यप्रदेश के सिलेक्टेड टीचर्स का बचने का वो बहुत कम है, ठीक है ना। उन सभी चीजों पे बात करेंगे, वो सारी चीजों पे बात करेंगे जो कि आपकी पिछली सुनवाई हुई हाई कोर्ट में पंद्रह तारीख को, ठीक है। क्यों मैं ये चीज कह रहा हूँ, ठीक है। तो जो चांसेस है बचने का भाई वो बहुत कम है, बहुत कम, ठीक है। वैसे तो सही बताऊं तो बहुत ही कम चांसेस है, लेकिन निन्यानवे परसेंट जो चांस है वो ना बचने का है, ठीक है ना। और एक परसेंट चांस है कहीं ना कहीं कि बच जाओ। और एक परसेंट में भी क्या आता है, कोई ड्रास्टिक चेंज है ना, कोई ऐसा एकदम चेंज, कुछ ऐसी बात जो जज साहब को लगे, है ना, तो वो सिर्फ उसके चांसेस सिर्फ एक परसेंट है कि आप लोग बच जाओ, लेकिन निन्यानवे परसेंट जो चांस है वो ना बचने के हैं, ठीक है ना। तो बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है एमपी में अगर मैं सिलेक्टेड टीचर्स की बात करूं। जिस तरह से भाई आपने देखा भाई बिहार के जो लोग हैं सिक्स फेज के, ठीक है, वो भी निकल गए, है ना। यूके के, उत्तराखंड के जो लोग हैं वो भी निकल गए, सीजी छत्तीसगढ़ के हैं वो भी निकल गए। और अब बात आती है मध्यप्रदेश की, ठीक है ना। मध्यप्रदेश सिर्फ बचा कौन है, उनहत्तर हजार वाले, उनहत्तर हजार वाले सिर्फ यूपी वाले बचे हैं, ठीक है, इन पे भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो अब बात आती है सिर्फ मध्यप्रदेश की। और जो पिछली सुनवाई की अगर मैं बात कर लूं हाई कोर्ट की, जो आपकी कल की थी भाई, उसमें बहुत सारी चीजें हैं जो दिखा रही हैं कि कहीं ना कहीं चीजें आपकी फंसती हुई नजर आ रही हैं। क्योंकि सीधी सी बात यही है, एमपी में जो भी बीएड के जो भी बीएड के साथी हैं और जो एमपी की तरफ से लड़ रहे हैं, ठीक है, सीधी सी बात है Selected Teachers की वो बात कर रहे हैं, लेकिन जो उनके वकील हैं, जो बीएड की तरफ से जो वकील उतारे जा रहे हैं इतने पैसे के बाद भी, और आपने सुनवाई में देखा होगा कि जो बीएड की तरफ से जो वकील है वो कुछ भी आर्गुमेंट नहीं कर रहे हैं, कोई ढंग की आर्गुमेंट नहीं कर रहे हैं, कोई सॉलिड आर्गुमेंट वो बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। भले ही एमपी के सिलेक्टेड टीचर से बच्चों ने कितना भी पैसा ले लिया हो वकील करने के लिए, लेकिन जो वकील आ रहा है भाई वो बिल्कुल भी बीएड की तरफ से कोई भी अच्छी आर्गुमेंट नहीं कर रहा है। और वहीं अगर मैं डीएलएड की बात करूं तो जो डीएलएड के जो वकील हैं तीन तीन, एक तो सबसे प्लस बात यह है डीएलएड की कि तीन तीन वकील वो उतारते हैं, ठीक है ना। अगर दो मिनट इसको बोलने के लिए मिलती है, दो मिनट इसको बोलने के लिए मिलती है और दो मिनट इसको बोलने के लिए मिलती है, तो वही कहीं ना कहीं छह मिनट का आर्गुमेंट एक डीएलएड वाला वकील ले जाता है। तो वही है, जितने ज्यादा वकील उतनी ज्यादा फायदा भी होता है, ठीक है ना। तो वही सारी चीजें हैं। अब वकील तो उतार रहा है बीएड का कैंडिडेट भी, लेकिन ना कोई सॉलिड पॉइंट है उसके पास, ना कोई डाटा है उसके पास, ना कुछ नहीं है, बस वो आता है चुपचाप खड़ा रहता है और कुछ नहीं है ना। और बच्चों को लगता है कि बस बचा ले, भगवान बचा ले, है ना। ऐसा नहीं होता। आप जब सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट में जब तक आप आर्ग्यूमेंट नहीं करोगे भाई तो बचना बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी बात करते हैं भाई, आपका जो पिछली जो आपकी वो हुई सुनवाई हाई कोर्ट में, मैं ये क्यों कह रहा हूँ जो आपके चांस हैं वो 99% ना बचने के हैं और जो बचने के चांस है वो सिर्फ एक परसेंट है। वो मैं क्यों कह रहा हूँ, जो आपकी पिछली हाई कोर्ट में जो सुनवाई हुई अभी कल पंद्रह तारीख को, तो उसमें आपने लास्ट लाइन सुनी होगी, है ना, उसमें आपने लास्ट लाइन सुनी होगी अंतरिम ऑर्डर वाली, जो कि जज साहब ने कहा है, ठीक है ना। और उस अंतरिम ऑर्डर वाली जो लाइन को सुनते ही जो आपके डीएलएड के जो वकील हैं मनदीप कालरा, उनके फेस पे एक बहुत बड़ी स्माइल आ गई, है ना, कि उनको पता कि कहीं ना कहीं अब मध्यप्रदेश का जो सिलेक्टेड टीचर है वो निकलने वाला है और कहीं ना कहीं डीएलएड वहां पे केस जीतने वाला है, ठीक है। उसके बाद जो हाई कोर्ट में जो वकील खड़े थे डीएलएड की तरफ से, उनके फेस पे भी स्माइल आ गई। तो चलिए फटाफट से मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ किस किस तरह से क्या है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, सारी चीजें देखने के बाद, एनालिसिस करने के बाद ही मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो चलिए फटाफट से मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या कहा है और उसका क्या मतलब है, ठीक है।
Hmm. Interim order doesn't survive now after the Supreme Court judgment.
After the Supreme Court order या जजमेंट, है ना, तो वही है जो अंतरिम ऑर्डर के तहत जो राहत दी गई थी वो ऑर्डर अब सरवाइव नहीं करता है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद आठ तारीख वाला, है ना। और उसके बाद देखो यहाँ पे मनदीप कालरा जो हैं भाई, ये जो डीएलएड के वकील थे, उनके फेस पे बहुत बड़ी स्माइल आई कि कहीं ना कहीं जो अंतरिम ऑर्डर के तहत राहत दी गई थी, जिस तरह से मैं छत्तीसगढ़ वालों की बात कर लूं या एमपी वालों की बात कर लूं, वो कहीं ना कहीं अब सर्वाइव नहीं करेगा, ठीक है। एक तो ये मनदीप कालरा के फेस पे स्माइल आई, और ऊपर यहाँ पे देखो ये डीएलएड के वकील हैं, ये सरदार जी तो चले गए जो बीएड की तरफ से थे, है ना, ये डीएलएड के वकील हैं, इनके फेस पे भी बहुत बड़ी स्माइल आई। इधर यहाँ जो पीएस पटवालिया की तरफ से जो आए हुए थे वकील, ठीक है, वो बीएड की तरफ से थे, क्यों उनके फेस पे स्माइल नहीं आई, क्यों नहीं आएगी, क्योंकि भाई जब नेगेटिव बात हो रही है उनकी तरफ से ना, और कहीं ना कहीं चीजें समझाने में सफल रहा है डीएलएड के वकील कहीं ना कहीं। और ये सारी चीजें होती है ब्रीफिंग की, ब्रीफिंग की, डाटा की, है ना, सॉलिड आर्गुमेंट की, तो भाई वो ही जीतेगा, वो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट है, ठीक है। वहां पे आप इमोशनल नहीं खेल सकते, आपके पास डाटा है, प्रूफ है, तो आप जीतोगे, फिर चाहे आप बीएड हो या डीएलएड, ठीक है। तो वही सारी चीजें हैं। अब अंतरिम राहत का क्या सीन है भाई, है ना, अंतिम राहत को लेके भी बहुत बड़ी मतलब चीजें, मतलब क्या है, क्या ही कहूं मैं, मतलब इतनी बड़ी बड़ी चीजें हैं अंतरिम राहत को लेके, जो कि मतलब बच्चा कंफ्यूज है, ठीक है ना। अंतरिम राहत की बात कर लेते हैं भाई, सबसे बड़ी बात, अंतरिम राहत जो दी गई थी, ठीक है, अंतरिम ऑर्डर जो पास किया गया था, अंतरिम ऑर्डर में था क्या, अंतरिम ऑर्डर में क्या था, अंतरिम ऑर्डर के तहत आप लोगों को राहत दी गई थी, ठीक है। चाहे मैं वहां पे छत्तीसगढ़ वालों की बात करूं, ठीक है, और चाहे मैं वहां पे एमपी वालों की बात करूं, ठीक है, और वहां पे चाहे आपके उत्तराखंड वाले थे, ठीक है, और चाहे वहां पे आपके बिहार वाले थे, ठीक है। तो ये कुछ स्टेट थे जो कि सब्जेक्ट टू आउटकम थे, ठीक है। बिहार की बात कर लो, बिहार तो चला गया, ठीक है, और उत्तराखंड भी चला गया, ठीक है, और जो आपका छत्तीसगढ़ वाले थे वो भी आपके चले गए, बचते हैं आपके एमपी वाले, ठीक है। अब अंतरिम ऑर्डर में क्या था, अंतरिम ऑर्डर में ये था कि अंतरिम ऑर्डर के तहत आपको राहत दी गई थी, ठीक है, राहत दी गई थी। जिस तरह से भाई छत्तीसगढ़ वालों को ज्वाइनिंग लेटर दिए गए थे कि चलो हम आपको अंतरिम ऑर्डर के तहत ज्वाइनिंग लेटर तो दे रहे हैं, है ना, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का सब्जेक्ट टू आउटकम है, सुप्रीम कोर्ट का जो सब्जेक्ट टू आउटकम रहेगा उसके तहत आपका आगे फैसला होगा, है ना। तो वही है, अब सब्जेक्ट टू आउटकम के तहत ये लोग बाहर हो गए, सीधी सी बात है। इसी तरह से आपके यूके वाले बाहर हो गए, उत्तराखंड वाले, उसी तरह से आपके बिहार वाले बाहर, बाहर हो गए, उसी तरह से आपके भाई एमपी वाले, एमपी वालों को भी तो अंतरिम राहत दी गई थी। क्लैरिफिकेशन जो है ये आपकी आठ तारीख वाला, ये आपका क्लैरिफिकेशन था जो एमपी की तरफ से लगाया गया था, जिसमें आपके तुषार मेहता जी आए थे, ठीक है। तो सीधी सी बात यही है, जो क्लैरिफिकेशन था एमपी की तरफ से जो लगाया गया था उसमें भी आपका अंतरिम राहत इनको दी गई थी। तो वही जो अंतरिम राहत वाला जो ऑर्डर था वो अब सर्वाइव नहीं करता है, जो आपका सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था आठ तारीख वाला, उसके बाद। सीधी सी बात है, अंतरिम राहत वाला जो आपका ऑर्डर था वो आठ तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है उसके बाद इस ऑर्डर का कोई वैल्यू नहीं है, ये सर्वाइव नहीं करता है। इसके तहत आपको हाई कोर्ट जो मध्यप्रदेश की वो बिल्कुल नहीं बचा सकती है, लास्ट लाइन में वो कह रहे हैं।
ठीक है, तो बहुत कम चांस है, लेकिन अब इससे परेशान नहीं होना है, ठीक है ना। अब इससे बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। देखो जो 24 तारीख की जो हियरिंग होगी, 24 तारीख को मतलब टाइम फिक्स करके वो लोग हियरिंग कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो सुनवाई है वो बड़ी होने वाली है थोड़ी सी, है ना। सीधी सी बात यही है। अब किस तरह से, अब सीधी सी बात यही है, अब बचा कौन? बचा सिर्फ उनहत्तर हजार वाले, यूपी के सिर्फ उनहत्तर हजार वाले लोग बचे हैं, ठीक है ना। अब आप कहेंगे सर ये तो सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं थे इसलिए ये लोग बच गए, तो सीधी सी बात यही है, अब आप लोगों को सिर्फ ये प्रूफ करना है हाई कोर्ट में कि आप लोग भी सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं है। अगर नहीं प्रूफ कर पाए तो सीधी सी बात है खत्म है। और वैसे भी तो मतलब कहीं ना कहीं आपके लिए खतरा है 99%, ठीक है। 1% हो सकता है, 1% मैं इसलिए मान रहा हूँ क्योंकि कुछ किस्मत भी होती है, ठीक है ना। 1% सिर्फ मैं इसलिए लगा रहा हूँ, वरना तो 100% ही खतरा है। 1% मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि बाय चांस की बात है कि किस्मत खेल जाए बस, और कुछ नहीं, ठीक है। सवा दो बजे की जो सुनवाई होनी है वो टाइम फिक्स करके सुनवाई है, उसमें कोई एक आपका, अ, केस नंबर वगैरह नहीं होगा। सवा दो बजे हियरिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो वो थोड़ी ल-, लंबी चलेगी कहीं ना कहीं, और वो, वो आपकी सुनवाई जो है वो फाइनल होगी कहीं ना कहीं जो 24 तारीख को होने वाली है। लेकिन अब जो 24 तारीख को जो सुनवाई होगी एमपी की, मध्य प्रदेश की Selected Teachers की, अगर उसमें कोई भी, देखो अगर पॉजिटिव रिजल्ट आता है, अगर उसमें पॉजिटिव रिजल्ट आता है तो बहुत अच्छी बात है, हम भी चाहेंगे कि जो एमपी का सिलेक्टेड टीचर है भाई वो बच जाए, उसकी नौकरी बच जाए, है ना। लेकिन बाय चांस अगर उसमें नेगेटिव रिजल्ट आ जाता है, अगर उसमें नेगेटिव रिजल्ट आ जाता है तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो आपका लास्ट तीर है, जो आपका लास्ट वार है, Review Petition, Review Petition भाई आपकी दायर हो चुकी है, ठीक है। बीएड वेलफेयर की तरफ से आपकी जो Review Petition है ऑल ओवर इंडिया बीएड के लिए, यानी कि पूरे भारत के होलिस्टिक बीएड के लिए जो आपकी Review Petition लगाई गई थी वो आपकी लगाई जा चुकी है, सिर्फ आप उसकी आपकी डेट मिलनी है। बाय चांस आपका 24 तारीख को नेगेटिव आ भी जाता है, बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है। Review Petition के तहत अगर आप लोग अच्छे से लड़ाई कर लेते हो पूरा भारत के बीएड कैंडिडेट मिलके, तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपका जो जजमेंट है वो पलट जाएगा और इजीली आप लोग उसमें शामिल हो जाओगे, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी बात आती है, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं बच्चों के मन में कि, अ, अभी देखते हैं। हाँ, अब ये भी क्वेश्चन है, एक ये क्वेश्चन आता है कि मध्यप्रदेश बचेगा तो सब बचेंगे, ठीक है। ये भी बहुत लोग मतलब फैलाते हैं कि मध्यप्रदेश बचेगा तो सब बचेंगे, क्या ऐसा है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे एक बात बताओ, उनहत्तर हजार वाले यूपी के, उन-, यूपी के सिलेक्टेड टीचर जो हैं उनहत्तर हजार वाले, वो बच के चले गए, सीधी सी बात है भैया, वो सेफ हो गए, है ना। क्या उनके सेफ होने से आप लोग बच गए? उनहत्तर हजार वालों के सेफ होने से क्या बिहार का सिक्स फेज वाला बच गया? नहीं ना। क्या उनहत्तर हजार वालों के, अ, सेफ होने से क्या आपका छत्तीसगढ़ वाला बच गया? नहीं ना। उनहत्तर हजार वालों के सेफ होने से क्या आपका जो उत्तराखंड वाला है वो बच गया? नहीं ना। तो उनहत्तर हजार वालों के सेफ होने से क्या एमपी वाला बच जाएगा? सबसे बड़ी बात तो यही है, ठीक है ना। अब एमपी वाला अगर सेफ होता है या नहीं होता है, क्या एमपी के सेफ होने से क्या जो होलिस्टिक बीएड है, पूरा बीएड है, क्या वो बच जाएगा? ऐसा तो नहीं है ना, बिल्कुल भी ऐसा तो नहीं है। बस हाँ, एक चीज ये हुई है, उनहत्तर हजार वाले जो बचे हैं और जो आपका ऑर्डर आ गया है आठ तारीख वाला, जो आठ तारीख वाला जो ऑर्डर है, बस उसमें एक पॉजिटिव चीज ये आई है, जो आपका ब्रिज कोर्स है, जो आपका ब्रिज कोर्स है वो कहीं ना कहीं अब लागू होगा, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है एनसीटी को, और वो भी एक साल के अंदर अंदर उनको लागू करना है और करवाना है, ठीक है ना। तो वही है, एक पॉजिटिव चीज यहाँ से निकल के आई है बस, जिसको रिव्यू के तहत यूज किया जाएगा, और ये बहुत ही सॉलिड आर्गुमेंट है जो कि रिव्यू में आपका काम आने वाला है, ठीक है। तो एक तो चीज यही होगी, है ना। तो ये अपने भ्रम निकाल दो बिल्कुल भी कि एमपी बचेगा तो सब बचेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एमपी बचेगा तो सब बचेंगे, एमपी जाएगा तो सब जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। अगर एमपी हार गया तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि पूरा होलिस्टिक बीएड हार जाएगा, नहीं, रिव्यू आपकी बचती है जो कि पूरे होलिस्टिक बीएड की बात करती है, ठीक है ना। अगर एमपी हार भी जाता है तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो वही सारी चीजें हैं, तो ये चीजें मैंने आपको समझा दी। लेकिन अब घाटा क्या है, अब घाटा ये है, देखो लालच भी आप यहाँ पे आता है, ठीक है। बच्चा मतलब पता है सब यही सोचते हैं। अब मान लो आप लोग स्टेट टू स्टेट गए, ठीक है ना, आप लोगों ने अभी तक अगर मैं बीएड की बात कर लूं तो बीएड का जितना भी कैंडिडेट है अभी तक वो स्टेट टू स्टेट ही लड़ाई लड़ा है। चाहे मैं आपकी भाई ये बिहार वालों की बात कर लूं, है ना, वो भी अपने स्टेट को उठा के चले गए थे। छत्तीसगढ़ वालों की बात कर लूं, वो भी अपने स्टेट को उठा के चले गए थे, ठीक है। आपके उत्तराखंड वालों की बात कर लूं, वो भी अपने स्टेट को उठा के चले गए थे। एमपी वालों की बात कर लूं, वो भी अपने स्टेट को उठा के चले गए थे। क्यों चले गए थे? सीधी सी बात है भाई, नौकरी वाले बंदे थे, पैसा खूब था तो चले गए, ठीक है, मुंह उठा के, सीधी सी बात यही है, ठीक है ना, कि अब बस नौकरी बच जाए और कुछ नहीं। बाकी जो पूरा बीएड है, बाकी जो पूरा बीएड है, है ना, जो उसमें आपके अनसेलेक्टेड भी आते हैं, सिलेक्टेड भी आते हैं, जिनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं है वो भी आते हैं, हर तरह का बीएड कैंडिडेट आता है। ये लोग भाड़ में जाए, हम लोग बच जाएं क्योंकि हमारी नौकरी है, ठीक है ना, इस तरह से चले गए, सीधी सी बात यही है, ठीक है। और अब सबसे बड़ी बात यही है, अभी चीजें क्या हैं, अभी चीजों को समझो किस तरह से, मतलब एक बच्चा भी किस तरह से लालची है, इस, इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है ना। अभी क्या हुआ है, अभी जो सेफ हुए हैं, ठीक है, अभी यहाँ पे मैं उनहत्तर हजार वाले भी लिख लेता हूँ। अभी जो सेफ हुए हैं सिर्फ कौन हुआ है, सिर्फ उनहत्तर हजार वाले यूपी के कैंडिडेट सेफ हुए हैं, ठीक है। बाकी सभी अभी खतरे में है। बिहार तो खत्म ही हो गया, छत्तीसगढ़ भी खत्म हो गया, उत्तराखंड भी खत्म हो गया, बाकी बचा है एमपी, ठीक है। अभी बची है रिव्यू, अभी बची है आपकी Review Petition जो कि आपको पूरे होलिस्टिक बीएड को शामिल कर सकती है पीआरटी के अंदर, अगर आप लोग जजमेंट चेंज करा ले जाते हैं। और रिव्यू में बहुत अच्छी ड्राफ्टिंग है, इस चीज़ के मतलब कोई भी दो राय नहीं है। और अगर आप लोग सीनियर वकील कर लेते हैं सभी, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप जजमेंट को चेंज करा लें। और कहीं ना कहीं जज साहब भी चाहते हैं कि जजमेंट चेंज हो जाए, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा, वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा, बताने के साथ साथ दिखाऊंगा भी, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात यही है, अब रिव्यू के लिए कहीं ना कहीं पूरा इंडिया रिव्यू में आता कौन है, पूरे इंडिया के बीएड कैंडिडेट, चाहे वो आपके अनसेलेक्टेड हो, चाहे वो आपके सेलेक्टेड हो, चाहे वो आपके किसी भी तरह का बीएड का कैंडिडेट हो, जिसने 11 अगस्त 2023 से पहले बीएड के अंदर एडमिशन ले लिया था वो इस रिव्यू के अंदर आता है, ठीक है। अब उनहत्तर हजार वाले तो बच के चले गए, ठीक है, उनहत्तर हजार वाले तो बच के चले गए। अब ये थोड़े ना ध्यान देंगे, ये लोग रिव्यू पे ध्यान ही नहीं देंगे। क्या ये लोग रिव्यू पे ध्यान देंगे? क्या ये लोग रिव्यू के लिए सपोर्ट करेंगे? बिल्कुल भी नहीं, इनकी तो नौकरी बच गई है ना, ये क्यों ध्यान देगा? सीधी सी बात है, ये बच्चे की मानसिकता है, मैं बता रहा हूँ। अब आती है छत्तीसगढ़ की बारी। छत्तीसगढ़ रिव्यू के लिए क्यों सपोर्ट कर रहा है? क्योंकि छत्तीसगढ़ की नौकरी जा चुकी है, छत्तीसगढ़ का कोई चांस नहीं है बचने का। छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट अगर छत्तीसगढ़ को सेव कर लेती, देखो मैं बिल्कुल साफ साफ बोल रहा हूँ, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट अगर छत्तीसगढ़ को सेव कर लेती सिलेक्टेड कैंडिडेट को, तो छत्तीसगढ़ भी आज यहाँ होता, छत्तीसगढ़ भी रिव्यू की तरफ ध्यान नहीं दे रहा होता, क्योंकि उसकी नौकरी बच चुकी होती, क्योंकि वो आज अनसेफ है, उसकी नौकरी पे खतरा है, इसलिए वो कहीं ना कहीं अब रिव्यू का सपोर्ट करता है, ठीक है। उत्तराखंड वाला, उत्तराखंड वाला क्यों रिव्यू के लिए जा रहा, क्यों रिव्यू के सपोर्ट करता है? क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं उसकी नौकरी जा चुकी है इसलिए, ठीक है। अब बात आती है एमपी वालों की, ठीक है। एमपी वाला क्या है भाई, अभी तक एमपी वाला अपने हाई कोर्ट में खेल रहा है, ठीक है, अपने हाई कोर्ट में खेलता रहेगा, लड़ता रहेगा, अभी पैसे वैसे ऐसे ही बर्बाद होते रहेंगे, क्योंकि हाई कोर्ट में इतने ज्यादा पैसे बर्बाद हो रहे हैं, मैं सच बताऊं बहुत ज्यादा, ठीक है, क्योंकि कोई भी आपको वहां पे जो भी ले रहे होंगे आपसे पैसे, ना तो आपको बताते हैं टोटल कितना पैसा हुआ है और हाई कोर्ट का कितने का वकील है, वो सुप्रीम कोर्ट से कम ही होता है, ठीक है, और कितना पैसा आप दे चुके हो उतना आप खुद सोच लेना, ठीक है। अब हाई कोर्ट से अगर एमपी हार जाता है, मान लेते हैं चौबीस को, तो फिर वो भी रिव्यू की तरफ ध्यान देगा, क्योंकि भाई नौकरी की बात है। लेकिन अगर एमपी सेफ हो जाता है बाई चांस एक परसेंट अगर एमपी सेफ हो गया तो वो भी रिव्यू की तरफ ध्यान नहीं देगा, ये हंड्रेड परसेंट बात है, ठीक है ना। फिर सारा बीएड बाहर में जाए, सिलेक्टेड के तो यही है, सिलेक्टेड का यही है कि मेरी नौकरी बच जाए फिर सारा बीएड बाहर में जाए। लेकिन हाँ, अगर मैं खतरे में हूँ तो फिर रिव्यू रिव्यू रिव्यू, है ना, तो वही सारी चीजें हैं। तो ये एक मानसिकता है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको रिव्यू में साथ देना चाहिए। होलिस्टिक बीएड की जो बात हो रही है, जो आज तक सुप्रीम कोर्ट में नहीं बोला गया, आप लोगों को भी पता है वो कौन-कौन से पॉइंट हैं जो आप लोग कहते हैं। अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप भी देख लो तो वहां पे बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर ये वाला पॉइंट रखो, ये वाला पॉइंट रखो, ये वाला पॉइंट रखो, जो आज तक सुप्रीम कोर्ट में नहीं बोले गए, वो सारे पॉइंट आपके रिव्यू की ड्राफ्टिंग में मेंशन किए गए हैं। हर एक छोटे छोटे से लेके बड़ा पॉइंट, हर एक विद डॉक्यूमेंट, हर एक राज्य का किस तरह से आपका जो जजमेंट है वो अलग है, राजस्थान के लेके स्पेसिफिक था, जो आपका जजमेंट है वो राजस्थान को ही फॉलो करता है, ना कि पूरे होलिस्टिक मतलब पूरे भारत के जितने भी राज्य के बीएड हैं उसको, ठीक है। वो सारी चीजें आपके रिव्यू की ड्राफ्टिंग में मेंशन है। तो इसलिए हम बार-बार कहते हैं कि रिव्यू में आप लोग साथ दो, क्योंकि वो ऑल ओवर इंडिया बीएड की है, ना कि किसी पर्टिकुलर राज्य की, ठीक है। आपका रिव्यू में जजमेंट अगर पलटता है तो हंड्रेड परसेंट आप लोग इजीली पीआरटी में शामिल हो जाओगे, अनसेलेक्टेड हो चाहे सेलेक्टेड हो, सेलेक्टेड वाले की भी नौकरी रिव्यू बचा लेगी, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब सारी चीजें हैं, अब दो चीजें आती हैं, दो क्वेश्चन आते हैं, रेज होते हैं, एक बहुत बड़ी चीज जो कि आपको सुनना चाहिए, ठीक है। दो क्वेश्चन रेज होंगे, दो क्वेश्चन बच्चा उठाता है। एक तो ये उठाता है कि रिव्यू हो चुका है, ठीक है, जो अभी आपका जो ऑर्डर आया था आठ तारीख वाला कि रिव्यू हो चुका है, ठीक है, एक तो ये क्वेश्चन आपका बच्चा उठाता है और एक उठाता है कि रिव्यू से कुछ नहीं होगा, ठीक है, रिव्यू से कुछ नहीं होगा, ठीक है। ये दो क्वेश्चन आपके होते हैं। मैं ये चीजें क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों को चीजें पता होनी चाहिए। अगर आप बीएड के कैंडिडेट हैं और आप चाहते हैं आपका बीएड पीआरटी में शामिल हो जाए, या फिर आप सिलेक्टेड कैंडिडेट है, आप चाहते हैं आपकी नौकरी बच जाए, तो आपको ये चीजें पता होनी चाहिए। दो क्वेश्चन आपका रेज होते हैं, दो क्वेश्चन आपका स्टूडेंट करता है जो कि आजकल मतलब, मतलब इस सारे चीजों में शामिल है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये होता है कि रिव्यू हो चुका है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका करता है डीएलएड का कैंडिडेट, ठीक है। डीएलएड का कैंडिडेट, डीएलएड का जो कैंडिडेट है भाई, ये वाला क्वेश्चन वो करता है कि रिव्यू से कुछ नहीं होगा, मतलब रिव्यू, सॉरी रिव्यू हो चुका है, ये वाला ये क्वेश्चन करता है आपका डीएलएड का कैंडिडेट। वो इस क्वेश्चन को ज्यादा से ज्यादा फैलाना चाहता है, चाहे आप उसकी कहीं भी कमेंट देख लो, हमारे यूट्यूब चैनल पे उसकी कमेंट देख लो, चाहे हमारे टेलीग्राम ग्रुप में उसकी कमेंट देख लो कि रिव्यू जो है वो आपका हो चुका है। आठ तारीख वाला जो ऑर्डर था, ठीक है, उसका ये कहना है कि आठ तारीख वाला जो ऑर्डर था उसमें रिव्यू आपका हो चुका है, आगे रिव्यू नहीं होगा, ठीक है। वो इस चीज को बहुत बुरी तरह फैलाना चाहता है, क्योंकि वो चाहता है जो बीएड का जो लास्ट चांस है, बीएड को प्राइमरी में शामिल करने का जो लास्ट चांस है Review Petition, बीएड का बच्चा उससे भी दूर हो जाए, उस पर ध्यान ही ना दे, उसकी, उसको सपोर्ट ही ना करे, तो इसलिए वो इस चीज को फैलाता है। मैं बताऊंगा अभी रिव्यू नहीं हुआ है, ठीक है, वो सिर्फ एक ट्रीटेड एज अ रिव्यू था। वो किस तरह से है वो मीनाक्षी अरोड़ा ने भी आपकी कल की हियरिंग में कहा है, वही चीज मीनाक्षी अरोड़ा ने कही, कही है कि वो रिव्यू नहीं है, ठीक है, वो मैं आपको सुनाऊंगा, ठीक है। तो वही है, डीएलएड का कैंडिडेट जरूर कहेगा, हो सकता है इस वीडियो की कमेंट में भी वो कह दे कि सर रिव्यू तो हो चुका है, ये वो है, आप लोग पैसे लेने के है ना। तो वो चाहता है कि रिव्यू में बात करे ही ना। एक जो पूरा बीएड है, जो ऑल ओवर इंडिया का बीएड है, वो रिव्यू के लिए एक हो ही ना, एकजुट हो ही ना, वो यही चाहता है, क्योंकि उसको पता है अगर रिव्यू के तहत सारा का सारा पूरे भारत का बीएड एक हो जाता है और रिव्यू की तरफ ध्यान देता है तो कहीं ना कहीं जजमेंट पलट जाएगा, और यही डर आपके बीटीसी के कैंडिडेट को है। दूसरा क्वेश्चन है रिव्यू से कुछ नहीं होगा, ये क्वेश्चन करता है आपका बीएड का ही कैंडिडेट। रिव्यू से कुछ नहीं होगा, ये क्वेश्चन करता है आपका बीएड का कैंडिडेट जो आपके स्टेट टू स्टेट लड़ रहे हैं, जो आपके स्टेट टू स्टेट कैंडिडेट लड़ रहे हैं, वो आपके Selected Teachers को गुमराह करते हैं कि रिव्यू से कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो चाहते हैं कि जो आपके स्टेट के जो सिलेक्टेड टीचर हैं वो उनको ही फंड देते रहें, क्योंकि जो भाई स्टेट टू स्टेट जो फंड ले रहे हैं वो बहुत ज़्यादा फंड ले रहे हैं, इतने की जरूरत भी नहीं है सही बताऊं तो, ठीक है। और वो इतना ज़्यादा फंड ले रहे हैं ना तो बच्चों को बताते हैं कि टोटल फंड कितना आया है। मुझे बताओ क्या आज तक उन्होंने टोटल फंड आपको बताया है कितना आया है, और आप अब तक अपनी जेब से कितना दे चुके हो, उसका एवरेज लगा लो हर एक कैंडिडेट से, तो आप खुद मतलब एक मोटा मोटा अंदाजा लग जाता है कि हाँ हम अपने एमपी में या अपने छत्तीसगढ़ में अप, हमारे जो स्टेट के जो नेता थे बीएड के, हम उनको कम से कम इतना फंड तो दे चुके होंगे, ठीक है। तो वही सारी चीजें हैं ना, तो वो आपको टोटल फंड बताएंगे ना दिखाएंगे, ठीक है। तो और इसलिए वही नेता जो स्टेट टू स्टेट जो लड़ रहे हैं वो यही कहते हैं कि रिव्यू से कुछ नहीं होगा, बस तुम हमें सपोर्ट करते रहो और हमें पैसा देते रहो, ठीक है। और अगर चलो आप लोग उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं, मैं कहता हूं चलो उनको सपोर्ट करो, कोई बात नहीं है, ठीक है। आपको लगता है हमें उनको उनको सपोर्ट करना चाहिए, आप लोगों को करो, बिल्कुल करो, लेकिन जब आप उनको इतना पैसा दे रहे हो, कम से कम ढंग का वकील तो कर लें, कम से कम ढंग का वकील करके ढंग की आर्गुमेंट तो कर लें, कम से कम ढंग का उसमें डाटा तो लगा दें, कम से कम आपके लिए पॉजिटिव तो करें। कल की अगर हियरिंग की मैं बात करूं पंद्रह तारीख की, तो उसमें तो कुछ भी नहीं था, सिर्फ बीएड के वकील आए और चुपचाप खड़े रहे। अगर मैं पूरी हियरिंग की बात करूं, है ना, कुछ भी ढंग का ना आर्गुमेंट ना डाटा ना कुछ कुछ नहीं है। बाकी तीनों जो वकील थे आपके, चाहे मैं मनदीप कालरा की बात कर लूं, विज्ञान शाह की बात कर लूं, मीनाक्षी अरोड़ा की बात कर लूं, तीनों भाई बढ़िया बोले उन्होंने कहीं ना कहीं, जबकि जो आपके जस्टिस नागू हैं वो कहीं ना कहीं सपोर्ट में थे बीएड के कैंडिडेट के, लेकिन उन तीनों वकील ने, डीएलएड के उन तीनों वकील ने कहीं ना कहीं जज को सेटिस्फाई कर लिया इस बात को लेके कि हाँ जो है भाई वो सब्जेक्ट टू आउटकम है। ये बात उन्होंने पूरी पूरी घुसा दी कल जज के मन में। तभी जज साहब ने लास्ट में कहा है कि जो अंतरिम ऑर्डर है भाई वो अब सर्वाइव नहीं करता है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आठ तारीख का आने के बाद, है ना। तो वही सारी चीजें हैं। अब आप पैसे तो ले लोगे बच्चों से, है ना, लेकिन ढंग का वकील नहीं करोगे, तो वही सारी चीजें, फिर तो बीएड का बंटाधार होगा ही, ठीक है। तो ये है बीएड के कमजोर करने के लिए जो चीजें हो रही हैं वो मैंने आपको लिए बता दी। और जो डीएलएड है वो किस तरह से इसमें सोने पे सुहागा करता है वो आपने, वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। वो तो कहेगा कि रिव्यू हो चुका है, अब रिव्यू हुआ है या नहीं हुआ है वो भी सुन लो, ठीक है। जो आपका भाई जजमेंट आया था, ठीक है, उसमें क्या था वो भी मैं आप जो आपको बता दूं, क्योंकि उस जजमेंट को लेके क्या है कि लोग बहुत ही गुमराह करते हैं, ठीक है। ये आपका जजमेंट था, जो आपका ऑर्डर था, सॉरी है ना, ये आपका ऑर्डर था जो आपका आया था आठ तारीख को, ठीक है, सॉरी आठ तारीख की जो आपकी हियरिंग हुई थी सुप्रीम कोर्ट की एमपी की क्लैरिफिकेशन की, उसमें आपका ये ऑर्डर आया था, ठीक है। अब इसमें वकील जो आपके जज साहब थे जस्टिस सुधांशु बोस, जस्टिस धूलिया, उन्होंने क्या कहा था सीधे से देख लो, है ना। उन्होंने ये कहा था कि अगर आपको, मैं एक बार अपनी तरफ से बता दूंगा फिर मैं आपको पढ़ के बता दूंगा, ठीक है। उन्होंने सिर्फ सिर्फ सीधे से ये कहा था कि अगर आपको ऑर्डर को अल्टरेशन करवाना है, यानी कि अगर आपको जो ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस का ऑर्डर है उसको पलटना है, तो उसकी एक प्रक्रिया होती है रिव्यू, है ना, और जो कि लीगल परमिशन रखती है, है ना, तो उसकी पुनर्याचिका, उसके लिए एक पुनर्याचिका होती है जो कि एक कानूनी प्रक्रिया रखती है, आप उसके तहत आ सकते हो अगर आपको ऑर्डर चेंज करवाना है तो। तो कहीं ना कहीं जज साहब भी चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट के कि हाँ भैया ऑर्डर चेंज करवा लो, डाटा ले आओ, हम कर देंगे। सीधी सी बात यही है, अगर आप डाटा ले आते हो कुछ अच्छा एक सॉलिड और दिखा देते हो कि हाँ किस तरह से आपका जो जजमेंट है ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस का वो एक, एक तरह से राजस्थान का ही बात करता है और अदर राज्यों पे उसका इफेक्ट गलत पड़ रहा है, है ना, तो कहीं ना कहीं चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट के जज भी, ठीक है। अब फटाफट से देख लो, in our opinion this kind of application seeking a clarification ought not to be and, uh, entertain and if a final order is passed the only recourse, यहाँ से देखो the only recourse है ना, the only recourse of seeking alteration of the order is a petition for review। यानी कि सीधी सी बात है कि एकमात्र तरीका है ऑर्डर को बदलने का जो कि आपका रिव्यू है, और जो कि क्या करता है, review on legal permissible ground, यानी कि एक कानूनी आधार, एक कानूनी आधार भी देता है अगर आप ऑर्डर को अल्टरेशन कराना चाहते हैं। अरे अल्टरेशन आप करते हो ना जब आप, अ, मतलब कपड़े खरीदते हो और आपकी पैंट थोड़ी लंबी हो जाती है और आप उसको कटवाते हो तो कहते हो ना कि भाई इस पैंट को अल्टरेशन करवा लियो, छोटी करवा लियो, है ना। तो वही अगर आप ऑर्डर को अल्टरेशन करवाना चाहते हैं, बदलवाना चाहते हैं, तो वो एक परमिशन, परमिसेबल ग्राउंड है, लीगल ग्राउंड है, एक रिव्यू के तहत अगर आप आते हो पुनर्याचिका के तहत, ठीक है। तो उन्होंने अब जो आपकी एमपी की जो क्लैरिफिकेशन थी, ये एमपी की रिव्यू नहीं थी, पहली बात मैं बता दूं, ये एमपी की आपकी क्लैरिफिकेशन थी, ठीक है, जो कि मीनाक्षी अरोड़ा ने भी कहा है, जो वहां पे कल की हियरिंग आपकी हुई। आ, अब इसको इन्होंने रिव्यू क्यों ट्रीट किया, सबसे बड़ी बात यही है। अब ये भ्रम जो फैलाता है डीएलएड का कैंडिडेट है ना, डीएलएड का जो कैंडिडेट है वो यही भ्रम फैला रहा है कि जो एमपी की जो सुनवाई थी वो रिव्यू थी, है ना। अब ट्रीट ना, we are treat this application review, है ना। तो इन्होंने इस एप्लीकेशन को रिव्यू क्यों ट्रीट किया, क्योंकि इसमें उनहत्तर हजार के कैंडिडेट की बात थी, जो उनहत्तर हजार के यूपी के जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है ना, उनकी बात इसके अंदर थी। इसके अंदर एमपी की बात तो थी ही थी, इसके अंदर यूपी के जो उनहत्तर हजार के जो टीचर्स थे उनकी भी इसके अंदर बात थी। अगर जज साहब उनको, अब मैं ये कारण बता रहा हूं कि उन्होंने इसको एज अ रिव्यू क्यों ट्रीट किया, अगर ना करते तो क्या दिक्कत आती। उन्होंने इसको एज अ रिव्यू इसलिए ट्रीट किया क्योंकि वो नहीं चाहते कि इस तरह की आईए या इस तरह की क्लैरिफिकेशन बार-बार लगाई जाए। पहली चीज तो ये, क्योंकि अब उनका ये कहना है कि इस तरह की क्लैरिफिकेशन बार-बार नहीं लगानी चाहिए, इसलिए हम इसको एज अ रिव्यू ट्रीट कर रहे हैं। लेकिन ऑफिशियली ये रिव्यू नहीं है, जो कि अभी कल की हेयरिंग में आपको मैं सुनाऊंगा, ठीक है। तो उन्होंने फिर रिव्यू क्यों ट्रीट किया, क्योंकि एक तो वो नहीं चाहते कि इस तरह की जो आपकी क्लैरिफिकेशन है वो बार-बार लगाई जाए, क्योंकि बहुत सारी क्लैरिफिकेशन इस तरह से लग चुकी हैं। और वो ये नहीं चाहते कि जो उनहत्तर हजार के जो Selected Teachers हैं, सबसे बड़ी बात, जो उनहत्तर हजार के Selected Teachers हैं उनको फिर से किसी हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट में उनको चैलेंज करे कोई भी डीएलएड कैंडिडेट, इसलिए उनको इस जो क्लैरिफिकेशन थी इसको रिव्यू एज ए ट्रीट करना पड़ा। क्योंकि जो रिव्यू होता है, अगर कोई भी सुप्रीम कोर्ट का कोई भी जजमेंट आ जाए, सुप्रीम कोर्ट का अगर कोई भी जजमेंट आ जाता है तो उसका जो जजमेंट तो चलो फाइनल होता ही होता है, लेकिन जो सबसे फाइनल होता है उसकी रिव्यू होता है, है ना। यानी कि सीधी सी बात है, किसी भी जजमेंट के आने के बाद उसका पुनर्विचार करना, उस पर पुनर्याचिका करना, तो उसका एक फाइनल चीज होती है और उसके बाद जजमेंट नहीं पलटता है। रिव्यू होने के बाद जजमेंट ना बदलने के चांस बिल्कुल कम हो जाए। जजमेंट तो आ गया, मान लेते हैं 11 अगस्त 2023 का जजमेंट आ जाता है, ठीक है। अब 11 अगस्त 2023 का जजमेंट आने के बाद जैसे हमारी टीम जा रही है, वेलफेयर की टीम जा रही है, रिव्यू उन्होंने दायर कर दी, तो 11 अगस्त 2023 का जो जजमेंट आया उसके बाद आपका रिव्यू दायर हो चुकी है, ठीक है। अगर हम रिव्यू में ये पूरा जजमेंट पलटवा देते हैं तो फिर कोई भी उसको चैलेंज नहीं कर पाने का। ऐसे, ऐसा नहीं है कि फिर डीएलएड वाले जाएँगे कि हमने, अगर हमने जजमेंट पलटवा दिया ना तो उसके बाद कोई भी, कोई भी याचिका दायर नहीं कर पाएगा, वो फाइनल होगा। तो इसलिए उनको ये जो क्लैरिफिकेशन है, इसलिए उनको एज अ रिव्यू ट्रीट करना पड़ा, ताकि जो उनहत्तर हजार वाले हैं उनको बार-बार कोई चैलेंज ना करे, कोई परेशान ना करे आके ये डीएलएड का कैंडिडेट। तो उसका उनको ये कारण था कि उन्होंने इसको एज अ रिव्यू ट्रीट कर दिया। वरना होता क्या, डीएलएड का कैंडिडेट फिर जाता उनहत्तर हजार वालों को फिर चैलेंज करता, फिर जज साहब परेशान होते। तो ये चीजें चलती रहती है, चैन बनी रहती, क्योंकि आपको पता ही है डीएलएड कैंडिडेट परेशान है बहुत ज्यादा, वो आपसे ज्यादा परेशान है, ठीक है, वो चाहता ही नहीं कि आप लोग नौकरी पे रहो, है ना। तो वही सारी चीजें, इसलिए एज अ ट्रीट करना पड़ा रिव्यू, ताकि अब कोई चैलेंज नहीं कर सकता। अब इसको कोई, अब उनहत्तर हजार वालों को कोई नहीं हरा, हटा सकता, चाहे आप किसी हाई कोर्ट में चैलेंज कर लो, चाहे कहीं भी चैलेंज कर लो, ये फाइनल था, ठीक है। लेकिन ऑफिशियल जो है, ऑफिशियल रिव्यू नहीं हुई है अभी। ऑफिशियल रिव्यू उन्होंने कहा है कि अगर आप चाहते हैं जजमेंट को चैलेंज करना, बदलवाना, अल्ट्रेशन करवाना, तो आप रिव्यू के तहत आओ, वो लीगल परमिशन रखता है, लीगल ग्राउंड रखता है चेंज करवाने के। अगर चेंज हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। वो भी चाहते हैं कहीं ना कहीं कि आप आओ तो, क्योंकि कहीं ना कहीं जज साहब को अब लग गया है कि जो 11 अगस्त 2023 का जो जजमेंट है वो कहीं ना कहीं हानिकारक है पूरे बीएड के छात्रों के लिए, पूरे भारत के बीएड के छात्रों के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा हानिकारक बन चुका है। तो वो भी कहीं ना कहीं चाहते हैं कि आप लोग रिव्यू में आएं और जजमेंट को पलटवाएं और एक सॉलिड डाटा लाएं, जिससे बस अब उनको एक बहाना चाहिए कि एक सॉलिड डाटा उन्हें मिल जाता है तो 100% आपका जजमेंट पलट देंगे अगर आप रिव्यू के तहत सभी एक होके जाते हैं तो, ठीक है। और वो चाहते भी हैं क्योंकि एक सबसे महत्वपूर्ण रास्ता उन्होंने खोल ही दिया है। जो आज तक जज साहब ये कहते थे कि ब्रिज कोर्स कुछ नहीं है, सिर्फ एक बीएड को नौकरी देने का जरिया है, और वही जज साहब ने मतलब ब्रिज कोर्स कराने का कह दिया और वो भी एक साल के अंदर अंदर कराने को कह दिया। और अब वो चाहते भी हैं कि रिव्यू के तहत आओ, जो कि लीगल परमिशन रखता है, और कहीं ना कहीं वो कर देंगे। पता है वो अपने मुंह से नहीं कहेंगे ये चीज, लेकिन कहीं ना कहीं ये क्या है, ये संकेत हैं कि आप लोग एक बार रिव्यू से आओ तो, है ना। तो एमपी वालों को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जो आपकी 24 तारीख की हियरिंग होगी, चाहे उसमें कुछ भी हो, पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि अब ये फाइनल जो आपका रास्ता है भाई आपके पास है रिव्यू का, ठीक है। जो आपके पास जो फाइनल है अभी रिव्यू बचता है। अब मैं, हाँ मैं वो तो सुना दूं ना कि वो तो मैंने आपको बताया नहीं कि जो ये था ये आपका क्लैरिफिकेशन था, ना कि रिव्यू था, बस इसको एज अ रिव्यू ट्रीट किया गया है ना, जो कि मीनाक्षी अरोड़ा ने कहा भी है। चलो चलिए मैं आपको सुना देता हूँ।
Filed by the state of Madhya Pradesh. State of Madhya Pradesh. Review.
by state of Madhya Pradesh.
My lords, it was an application for clarification. It was an application for clarification. It was an IA. It is noted in that order. My lords will find in that order of the Honorable Supreme Court, my lords will find that the court notices the nature of this application.
But that, but that was review by. Yes. Review by state of.
At page number five. Application has been filed, taken out by state of Madhya Pradesh, labeling it as an application for clarification. My lord, second paragraph, page five. It was not a review, but the Honorable Supreme Court then proceeded to treat it as one.
No, we have, no, they have treated it, it as a review.
Yes, my lords, they do go, go ahead and treat it as review.
All right.
देखो सुना होगा कि किस तरह से मीनाक्षी अरोड़ा जी ने उन्होंने यही कहा है कि जो आपका जो एमपी की जो आठ तारीख का जो ऑर्डर आया है वो आपका रिव्यू ना होकर वो आपका क्लैरिफिकेशन ही था, बस उसको एज अ ट्रीट किया गया है ना। तो वही सारी चीजें हैं और ये चीजें आपको भटकाएगा कौन, एक डीएलएड का जो कैंडिडेट है भाई वो आपको भटकाने की कोशिश करेगा कि आपका रिव्यू हो चुका है, ये वो ढिमकाना फलाना है ना, लेकिन आपको उसकी बातों में बिल्कुल भी नहीं आना है अगर आप बीएड को प्राइमरी में शामिल होता हुआ देखना चाहते हैं। सारी चीजें मैंने आपको बता दी किस तरह से क्या क्या चीजें हो रही हैं। अगर आपके, आप बीएड के कैंडिडेट हैं भाई, आपको जागरूक होना बहुत ज्यादा जरूरी है इस टाइम पे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात भाई, अब आती है रिव्यू। रिव्यू का क्या सीन चल रहा है इस टाइम पे मैं बता दूं, जो आपकी बीएड वेलफेयर एसोसिएशन की टीम है उन्होंने रिव्यू दायर कर दी है, मतलब रिव्यू आपके लगाई जा चुकी है, प्रॉपर डायरी नंबर भी है, ठीक है। जो डायरी नंबर है भाई वो है हमारे पास, ठीक है। अब चीजें क्या है, जो डायरी नंबर है वो मैं आपको क्यों नहीं दिखा रहा हूँ, क्योंकि रिव्यू जो है भाई क्या है, रिव्यू एक लास्ट चांस है, ठीक है। रिव्यू एक लास्ट ऑप्शन है बीएड को प्राइमरी में शामिल करने का, तो इसलिए जो हम अपना डायरी नंबर नहीं दिखा रहे हैं, क्योंकि अगर हम डायरी नंबर दिखा देंगे कहीं ना कहीं फिर से जो आपकी ड्राफ्टिंग हुई है इतनी अच्छी, जिसमें इतने अच्छे सॉलिड सॉलिड पॉइंट हैं, वो कहीं ना कहीं लीक हो जाएँगे, ठीक है। वो कहीं ना कहीं क्या हो जाएँगे, लीक हो जाएँगे, क्योंकि जो डीएलएड का जो कैंडिडेट है भाई वो आपसे ज़्यादा कहीं ना कहीं एक्टिव रहता है। डीएलएड का जो कैंडिडेट है वो आपसे ज़्यादा कहीं ना कहीं एक्टिव रहता है, ये चीज़ देखने के लिए कि क्या डायरी नंबर है, क्या क्या आपके पॉइंट लगाए गए हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो हम नहीं चाहते जो लास्ट ऑप्शन है बीएड का पीआरटी में शामिल करने के लिए वो भी आपका बेकार हो जाए, इसलिए हम डायरी नंबर किसी को भी शो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें हैं, बस आपकी डेट मिलनी बाकी है, ठीक है। बस आपकी जो डेट मिलनी बाकी है रिव्यू की, ठीक है। और सबसे बड़ी बात रिव्यू का एडवांटेज क्या है भाई, उसमें होलिस्टिक बीएड की बात हो रही है, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं किसी भी पर्टिकुलर राज्य की बीएड की बात कर रहा हूँ, उसमें पूरे भारत के सभी कैंडिडेट की बीएड की बात हो रही है, चाहे वो आपका अनसेलेक्टेड हो चाहे वो आपका सिलेक्टेड हो, ठीक है। चाहे जिसका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी ना हो उसकी बात हो रही है, चाहे आपके मृतक आश्रित वाले होते हैं, ठीक है, उनकी भी उसमें बात हो रही है, ठीक है। तो हर एक बीएड के कैंडिडेट की रिव्यू के अंदर बात की जा रही है, तो कहीं ना कहीं पूरा इंडिया है ना, पूरा इंडिया जो है भाई वो इस रिव्यू के तहत आता ही आता है इसके अंदर, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप सभी को इसका सपोर्ट करना चाहिए। एक चीज बता दूं, अब कितने सर रिव्यू में कितने परसेंट चांस हैं जीतने के, है ना, ये क्वेश्चन भी रहता है बच्चे का, सर रिव्यू दायर तो हो चुकी है, डेट भी मिल जाएगी, लेकिन कितने परसेंट चांस है कि आप रिव्यू के तहत जीत जाओगे? भाई बहुत ज्यादा चांस है, ठीक है। रिव्यू में जो आज तक आप लोग सोचते हो ना सर ये वाला पॉइंट नहीं बताया गया, सर ये वाला पॉइंट सुप्रीम कोर्ट में बताना चाहिए, ये सॉलिड पॉइंट है, हर एक पॉइंट वो चीजें जो आज तक सुप्रीम कोर्ट में बोली नहीं गई बीएड के लिए, वो सारे पॉइंट एज अ प्रूफ, ऐसा नहीं कि सिर्फ बोले बोले जाएंगे, एज अ प्रूफ आपकी ड्राफ्टिंग में मेंशन किए गए हैं, ठीक है, वो सारी चीजें। अब कमी क्या है, अब कमी क्या है सबसे बड़ी मैं बता दूं क्यों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, सबसे बड़ी बात तो वही है ना, सारी चीजें मैंने आपको समझा दी कि क्या क्या चल रहा है, क्या क्या होने वाला है और 24 तारीख को क्या हो सकता है और क्यों परेशान नहीं होना है अगर आप सिलेक्टेड हैं एमपी के, ठीक है। अब सिलेक्टेड कैंडिडेट भी हमारे पास है। देखो बिहार के अगर सिक्स फेज की बात कर लूं मैं, बिहार के जो सिक्स फेज के जो कैंडिडेट हैं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं सिलेक्टेड हैं। छत्तीसगढ़ के जो कैंडिडेट है भाई वो कहीं ना कहीं सिलेक्टेड हैं। एमपी के कहीं ना कहीं सिलेक्टेड कैंडिडेट है, ठीक है। उनहत्तर चार वालों की तो भाई मैं क्या ही बात करूं, पता नहीं वो सपोर्ट करेंगे नहीं करेंगे, ठीक है। आप लोग भाई सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं सभी के सभी, ठीक है। आप इजीली रिव्यू में सपोर्ट कर सकते हैं एक फंड के द्वारा, ठीक है, क्योंकि अभी कमी क्या है, बस रिव्यू आपकी दायर हो चुकी है, डेट भी आपकी मिल जाएगी जल्दी, ठीक है, सुनवाई भी आपकी आई जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है उस सुनवाई को अच्छे से लड़ना, ऐसा नहीं कि अब तक जो अब तक होता आया है, क्योंकि लास्ट चांस अगर आपने ऐसे खो दिया ना कि आपने बेकार वकील कर लिए और वो वहां पे चुपचाप खड़े रहे, तो फिर रिव्यू में भी फिर कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। एक अच्छा वकील करना और जो वहाँ पे आपके जो ड्राफ्टिंग में पॉइंट मेंशन है उनको वहाँ पे बोल सके अच्छे से, एक सॉलिड तरीके से, एक कॉन्फिडेंस के साथ, ठीक है, तो वो सारी चीजें। अब कमी क्या है, कमी है भाई फंड की, ठीक है। जो टीम है भाई जो रिव्यू दायर करा है वेलफेयर की टीम ने, उनके पास बिल्कुल भी फंड नहीं है, है ना। तो आप लोग सिलेक्टेड हैं और अनसेलेक्टेड हैं, तो बीएड के तो बहुत सारे कैंडिडेट हैं, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को भाई सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। कहीं ना कहीं आप लोगों को सभी को इस रिव्यू को सपोर्ट करना चाहिए और चीजें हो जाएंगी, है ना, और चीजें हो जाएंगी, इस चीज का ध्यान रखिएगा। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट चीजें आपके फेवर में होंगी, बीएड पीआरटी में जरूर शामिल होगा। और जो मान लीजिए जैसे सिलेक्ट जो सीजी के कैंडिडेट थे वो निकल गए हैं, है ना, क्योंकि ये डाउट भी बहुत आता है कि सर रिव्यू जो है, जैसे मान ले कोई छत्तीसगढ़ का सिलेक्टेड कैंडिडेट है, उसका ये क्वेश्चन रहता है कि सर मैं सिलेक्टेड कैंडिडेट हूँ, अब जैसे मेरी नौकरी चली गई है और बाय चांस अगर रिव्यू में डेट आती है और रिव्यू के तहत जो आपका जजमेंट है 11 अगस्त 2023 का वो पलट जाता है, है ना, तो क्या मुझे नौकरी मिलेगी? हंड्रेड परसेंट नौकरी मिलेगी, ठीक है। रिव्यू के तहत ध्यान से सुनिएगा, रिव्यू के तहत अगर आप 11 अगस्त 2023 का जजमेंट पलटा देते हो और अपने फेवर में कर लेते हो, तो जो सीजी के जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं छत्तीसगढ़ के, हंड्रेड परसेंट उनको नौकरी उनकी वापस मिल जाएगी। बिहार के जो सिक्स फेज के जो कैंडिडेट हैं, जिनकी नौकरी चली गई, ठीक है, अगर रिव्यू में आपका जजमेंट पलट जाता है तो आपको फिर से आपको ज्वाइन करवा दिया जाएगा। एमपी के अभी तो है ही, खैर चौबीस तारीख के बाद देखते हैं क्या होता है, लेकिन अगर कुछ भी नेगेटिव होता है, लेकिन अगर रिव्यू के तहत फिर से जजमेंट पलटता है तो आपकी नौकरी फिर से आपको वापस मिलेगी, उनहत्तर हजार तो सेफ है ही, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी भाई, फंड की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर मैं टोटल फंड की बात करूँ, देखो हमारी टीम सबसे पहली बात तो कुछ छुपाती नहीं है, एक एक चीज आपको बताती है, ठीक है ना। और सारी चीजें मैं आपको अभी तक कितना फंड है जो हमारी टीम है वेलफेयर के पास, अभी तक हमारे पास तीन लाख हो चुके हैं, ठीक है। तीन लाख के समथिंग हमारे पास टोटल फंड है, टोटल टोटल फंड जो है हमारे पास अभी तीन लाख के समथिंग है। अब मुझे बता दो, अगर बाय चांस मान लो डेट आ जाती है कुछ दिन बाद ही और सुनवाई की डेट आ जाती है कुछ दिन बाद ही, तो क्या तीन लाख में एक सुप्रीम कोर्ट का सीनियर वकील हो पाएगा? और सबसे बड़ी बात पता क्या है, जिस तरह से डीएलएड का जो कैंडिडेट है तीन तीन वकील लाता है, है ना। देखो ज्यादा वकील करने का क्या फायदा है, ज्यादा वकील करने का भी फायदा है और एक अच्छा वकील करने का भी फायदा है। ज्यादा वकील करने का ये फायदा है, जिस तरह से आपने देखा पिछली हियरिंग में जो डीएलएड का कैंडिडेट है वो तीन तीन वकील लाता है। मान लीजिए दो मिनट इसको मिल गए, दो मिनट इसने अपने पॉइंट रख लिए, दो मिनट इसने अपने पॉइंट रख लिए, दो मिनट इसने अपने पॉइंट रख लिए, टोटल कहीं ना कहीं छह मिनट तक इनको बोलने का वहां पे मौका मिल गया। और छह मिनट में भाई बहुत सारे पॉइंट आराम से रखे जाते हैं। तो यही है वो स्ट्रेटेजी यूज करते हैं डीएलएड वाले कि ज्यादा वकील लाओ, दो मिनट वो रखेगा, दो मिनट वो रखेगा, दो, यानी कि ज्यादा वो, जब तो आप देखते हो कि यार डीएलएड का ही वकील बोल रहा है, क्योंकि थोड़ी देर वो बोलता है, थोड़ी देर वो बोलता है, थोड़ी देर वो बोलता है, तो ऐसा लगता है कि यार यही बहस करते रहे, है ना। तो वही है। और रिव्यू जिस तरह से आपका लास्ट ऑप्शन है, तो भाई आपको कहीं ना कहीं दो से तीन सीनियर वकील करने होंगे ताकि आपकी बात वहां सॉलिड तरीके से रखी जाए। और हर एक, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कुछ ही पॉइंट है, बहुत सारे पॉइंट है आपकी ड्राफ्टिंग में जो बीएड को शामिल करा सकते हैं, तो वो सारे बोलने के लिए कहीं ना कहीं दो से तीन वकील आपको सीनियर वकील करने होंगे ताकि आप वहां पे अपनी बात सॉलिड तरीके से बड़े आराम से सारी चीजें रख दें, है ना। अब मुझे बताओ क्या तीन लाख में तीन सीनियर वकील आ जाएंगे? एक सीनियर वकील भी नहीं आता है तीन लाख में, अगर मैं सुप्रीम कोर्ट की बात कर लूं तो। वही सारी चीजें है भाई। अब देख लो, आपको पीआरटी में अगर शामिल होना है रिव्यू के तहत, पूरे जजमेंट को चेंज कराना है, सीधी सी बात यही है। और कहीं ना कहीं यही तरीका है, क्योंकि जब जज साहब खुद कह रहे हैं रिव्यू से आओ, अगर आपको अल्ट्रेशन करना है रिव्यू से आओ, अल्ट्रेशन करना है तो रिव्यू से आओ, तो क्यों ना सभी के सभी एक होके रिव्यू को ही सपोर्ट करें और उसमें ही अच्छी तरह से लड़ें, क्योंकि आपकी ड्राफ्टिंग हो चुकी है। जो मेहनत का काम था, जो टाइम का काम था, ड्राफ्टिंग होना और केस दायर होना, उसमें टाइम लगता है। ड्राफ्टिंग में क्यों टाइम लगा भाई? सारी आरटीआई मंगाई मंगाई गई, आरटीआई के जवाब मंगाए गए, किस तरह से क्या क्या चीजें थी वो सारी चीजें मंगाई गई। मतलब मैं जो हमारी ड्राफ्टिंग में पॉइंट है वो यहाँ पे नहीं शेयर कर सकता आप लोगों के साथ, क्योंकि फिर चीजें लीक हो जाएंगी ना मेरे द्वारा ही।
तो वही सारी चीज़ें हैं, किस तरह से बस थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ किस तरह से आपका जो जजमेंट है वो राजस्थान को लेकर स्पेसिफिक है और अदर राज्य पे उसका नुकसान हो रहा है, किस तरह से हर एक राज्य में बीएड और डीएलएड अलग अलग हैं, है ना, क्या क्वालिफिकेशन है, कितने बीएड के कैंडिडेट है, क्या पासिंग मतलब रेशो है, बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें, कहाँ कहाँ जो डीएलएड है वो एलिजिबल है one two five six two eight, और बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ टीजीटी में भी एलिजिबल है, है ना, और बहुत सारे ऐसे ऐसे पॉइंट रखे गए हैं। और शिक्षा मित्रों के भी मतलब वहाँ पे मतलब उनका भी मैं खोलना नहीं चाहता वही सारी चीज़ें, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो वही है। तो अब देख लो भाई, तीन सी, दो से तीन सीनियर वकील तो आप लोगों को करने ही पड़ेंगे अगर रिव्यू में आप लोगों को जीतना है, ठीक है। जो टाइम वाला काम था, ड्राफ्टिंग होना और आरटीआई के जवाब आना और केस दायर होना, वो सारा काम हो चुका है। अब कम टाइम वाला काम बचा, जो जिसमें ज़्यादा टाइम लगता था वो सारा काम कंप्लीट है, है ना। बस डेट मिलनी है, और डेट मिलने मिलने से पहले ही आपको भाई फंडिंग अच्छी करनी होगी जिस तरह से, ताकि हम अपना वकील डिसाइड कर सकें कि किसके पास जाना है और किससे ब्रीफिंग करवानी है और किससे केस लड़वाना है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो अब सब आप लोगों के हाथ में ही है, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, मुझे नहीं लगता आपको कोई भी डाउट रहना चाहिए, ठीक है ना। आपके पास कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए इस टाइम पे। सारी चीज़ें मैंने आपको एक एक वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, क्योंकि चीज़ें, क्योंकि पता क्या है, बहुत बच्चों को तो चीज़ें समझ में ही नहीं आती हैं। बहुत सबसे बड़ा नुकसान की बात यही तो है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, वो बीएड के सिलेक्टेड भी हैं तब भी उनको चीज़ें समझ में नहीं आती है, ठीक है। अब फंडिंग करने के लिए भाई मैं बता दूं, ठीक है, ये हमारा क्यूआर कोड है, एक सेकंड, हम्म, हम्म, ये हमारा क्यूआर कोड है, ठीक है। आप लोग इस पे भाई फंड कर सकते हैं, ठीक है। और इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सभी। और देखो कोई भी अगर सिलेक्टेड कैंडिडेट है तो प्लीज़ ज़रूर सहयोग करें, ठीक है। अगर आपको अपनी नौकरी बचानी है तो ज़रूर सहयोग करें, और जो अनसेलेक्टेड है भाई वो भी करें। और रिव्यू में हर एक राज्य के जितने भी बीएड कैंडिडेट है भाई सभी साथ आ जाओ, इजीली आप लोगों का जजमेंट पलट जाएगा और आप लोग सभी को एक होकर सहयोग करना चाहिए। अब कहीं ना कहीं बीएड को एक करने की बात आ रही है, अब डिपेंड करता है कि आप लोग एक होना चाहते हैं या नहीं होना चाहते, क्योंकि रिव्यू में पूरे भारत के बीएड के कैंडिडेट की बात हो रही है, इसका जो प्रभाव पड़ेगा वो पूरे भारत के बीएड के डिग्री धारियों पे पड़ेगा, चाहे वो सिलेक्टेड हो अनसेलेक्टेड हो। अब आप लोग एक होना चाहते हैं या नहीं होना चाहते हैं वो आप लोगों के ऊपर है, ठीक है। ये हमारी टीम का क्यूआर कोड है, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और सहयोग करिएगा और करवाइएगा, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ जिस तरह से पर्टिकुलर राज्य में जो भाई बीएड के जो नेता हैं वो खड़े हैं फंडिंग लेने के लिए, आप उनको सहयोग ना करके हमारा रिव्यू का, हमारे रिव्यू को अगर आप सपोर्ट कर रहे हैं या उस पर फंड करना चाहते हैं तो आप भाई, क्योंकि होता है, मैंने सुना है कि जो अलग-अलग राज्य में जो बीएड के नेता खड़े हैं जो फंडिंग कर रहे हैं, कुछ राज्य में ऐसा भी है कि वो बोलते हैं कि जो वेलफेयर की रिव्यू है उसको फंड करने के लिए हमें फंड कर दो, हम उनको दे देंगे। तो आप ऐसा मत करो, ठीक है। आप अगर रिव्यू को सहयोग कर रहे हो, रिव्यू में फंड कर रहे हो, तो आप डायरेक्ट हमारे क्यूआर कोड पे करो जो कि ये आपके सामने है। आप किसी और को मत फंड करो बिल्कुल भी, क्योंकि ये केस मेरे पास आया था कि सर मैंने आपको फंडिंग करी थी, मैंने कहा किसको करी, तो उन्होंने कहा सर उन्होंने कहा था कि मैं आगे पहुंचा दूंगा और मैंने उनको कर दी, अब वो हमारे पास तो नहीं आया। तो ऐसा आपका पैसा बीच में ना फंसे तो आपको डायरेक्ट फंड करना चाहिए कहीं ना कहीं सीधा हमारे क्यूआर कोड पे, बीएड वेलफेयर एसोसिएशन के कोड पे आपको सहयोग करना चाहिए, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा फटाफट, ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा सहयोग करें और करवाएं, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं अपने वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। भाई बहुत सारी चीजें हैं जो कि आपको भाई तैयार रहना है हर एक चीज के लिए, ठीक है। सारी चीजें मैंने आपको समझा दी हैं, ठीक है। एक एक चीजें मैंने आपको भाई आपके साथ डिस्कस कर दी, ठीक है। अब कमी क्या है, बस रिव्यू को अगर मैं बात कर लूं, ठीक है, रिव्यू की अगर मैं बात कर लूं, सिर्फ कमी है फंड में, ठीक है। अगर आप इस चीज को पूरी कर देते हो सभी भारत के बीएड कैंडिडेट, भाई बहुत अच्छी बात होगी। और कहीं ना कहीं जज भी चाहते हैं कि ये जजमेंट बदले, पता है वो खुद नहीं बोलेंगे इस चीज को, लेकिन उन्होंने रास्ते खोल दिए हैं। अब समझने वाले के लिए इशारा काफी है, ठीक है। और फंड जो आपको करना है भाई डायरेक्ट करना है, ठीक है। फंड करना है डायरेक्ट हमारे क्यूआर कोड पे करें, कहीं घुमा फिरा के ना करें। घुमा फिरा के करेंगे तो आपका पैसा बीच में खा लिया जाएगा, इसलिए डायरेक्ट फंड करो हमारे क्यूआर कोड पे, ठीक है। रिव्यू को सहयोग करो और करवाओ ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है भाई जरूर करें, आपकी नौकरी हंड्रेड परसेंट बच जाएगी रिव्यू से, इस चीज का ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो पॉइंट उसमें शामिल है ना, बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट शामिल है, ठीक है। मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ। और जब एक लीगल परमिसेबल ग्राउंड है रिव्यू, तो क्यों नहीं पूरा भारत का बीएड उसके साथ जाता है, है ना, ताकि लगे कि हाँ आप सभी एकजुट तो होके देखो रिव्यू में, जरूर बीएड पीआरटी में शामिल होगा। एक बार जरूर आओ एक साथ रिव्यू के अंदर और फंड करो, ज्यादा से ज्यादा सहयोग करो, करवाओ, हंड्रेड परसेंट बीएड पीआरटी में शामिल होगा, इस चीज का ध्यान रखना। और जितनी नौकरी जिसकी गई थी वापस उसको मिलेगी, और जो अनसेलेक्टेड थे उनको भी आगे फ्यूचर में पीआरटी में मौका मिलेगा, भले वो अट्ठारह से तेईस वाले हों या कोई भी हो, लेकिन मौका जरूर मिलेगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब एक होने की बात है रिव्यू में, अब आप लोग एक होना चाहते हैं नहीं चाहते वो आप लोगों के ऊपर है, या इस तरह से राज्य टू राज्य और अपना पैसा बर्बाद करना चाहते हैं वो आप लोगों के ऊपर है, ठीक है। सारी चीजें मैंने आपको समझा दी हैं, चौबीस तारीख को क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, वही मैंने आपको समझा दी। चीजें क्रिटिकल हैं एमपी के लिए, इस चीज को समझ के ही चलो, ठीक है, ताकि झटका ना लगे। और झटका लगेगा तो डरने वाली बात नहीं है, रिव्यू अभी है, ठीक है। रिव्यू का ऑप्शन अभी आप लोगों के पास है और दायर हो चुकी है, बट डेट आनी है, उससे पहले आप लोगों को फंड करना है ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी टीम भी यही सोच रही है कम से कम दो से तीन सीनियर वकील करेंगे तभी एक अच्छी बात वहां पे हो पाएगी, ठीक है ना, ताकि लगे कि हाँ बीएड के कैंडिडेट सच में परेशान हैं, ठीक है। दो से तीन सीनियर वकील करें ताकि हमारी सारी बात वो वहाँ पे प्रॉपर बोल पाए। और तीन सीनियर वकील करने के लिए कम से कम आपको कितना फंड चाहिए, इतना तो दिमाग आप लोगों के अंदर भी है। टोटल फंड हमारे पास तीन लाख है, फिर से मैं बता रहा हूँ हर एक चीज़ें, ठीक है। तो तीन लाख में तो भाई एक सीनियर भी नहीं आता है, यहाँ तो तीन सीनियर की बात हो रही है, ठीक है। तो भाई एक लास्ट चांस, एक लास्ट मौका, क्या आप अच्छी तरह लड़ना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, या आप लोगों के ऊपर है। और क्या अब आप पूरा बीएड भारत का एक होना चाहता है रिव्यू के तहत या नहीं, ये अब आप लोगों के ऊपर है, ठीक है। अपने राज्य टू राज्य लड़ना छोड़िए और पूरे भारत का बीएड एक होकर रिव्यू में आइए और बीएड को शामिल करवाने की मांग जो कि आपकी चल रही है और जरूर होगी, हंड्रेड परसेंट होगी अगर आप एक होकर लड़ते हैं तो, ठीक है। तो चलिए इतना ही रखते हैं, वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं अपने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, फटाफट से जितने भी बीएड के कैंडिडेट हैं भाई उस ग्रुप में जुड़ जाएं एकदम से, ठीक है। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा और सपोर्ट करते रहिएगा और करवाइएगा और खुश रहिएगा, ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन आते रहें, ठीक है। और सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, सारे फंड का ब्यौरा मैंने आपको पिछली मतलब आई थिंक दस से पंद्रह दिन पहले भी बताया था, ठीक है। और आज फिर से बता दिया, उस टाइम दो लाख अस्सी हज़ार के आसपास था, आज तीन लाख है, तो वही बस देख लो बीस हज़ार के आसपास ही बढ़ाया है ना। तो चलिए इतना ही रखते हैं, बाकी अपना ध्यान रखिएगा। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।